किसान भाइयों, फसलों में whitefly यानी सफ़ेद मक्खी कैंसर की तरह घातक होता है। इसको अगर सही समय पे सही तरीके से आप अपने फसलों में नहीं रोकेंगे तो ये आपकी पूरी फसल को बर्बाद कर सकती है। और इस whitefly के तबाही से आज देश भर के बड़े-बड़े किसान हैरान परेशान हैं, क्योंकि ये अगर आपके फसलों में ज़्यादा दिनों तक रहेगा तो इससे आपकी फसलों की उपज 30 से 50 परसेंट तक कम हो सकता है। इसीलिए आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि whitefly से अपने फसलों को कैसे बचा के रखें और अगर ऑलरेडी अटैक हो चुका है whitefly के फसलों में तो ऐसा क्या करें कि घंटों में ही हमें whitefly से छुटकारा मिल जाए। किसान भाइयों, whitefly एक प्रकार के सकिंग पेस्ट होते हैं, यानी कि रसचूसक कीट। और ये सिर्फ कीट ही नहीं, ये आपके फसलों में फंगस के तूफान आने के पहले की शांति होती है। इसीलिए जब भी फसलों में whitefly का अटैक होता है उसके बाद फसलों में तरह-तरह का फंगस का होना 100% गारंटी हो जाता है, क्योंकि ये पत्ते के निचली सतह पे बैठती है और पत्तों में से रस चूसती है, जिससे पत्तों में क्लोरोफिल की कमी होने लगती है। और जहाँ-जहाँ क्लोरोफिल की कमी होती है वहाँ-वहाँ ब्लैक नोट बनने लगते हैं, जो आगे चल के फंगस का रूप ले लेती है। इसके अलावा ये आपके फसलों में तरह-तरह के खतरनाक वायरस भी फैलाता है, जिनमें yellow leaf curl, cassava mosaic, golden mosaic जैसे वायरस है। और सबसे बड़ी सरदर्द तो ये है कि ये आपके फसलों में इतने सारे फंगस और वायरस को फैला के रुकता नहीं, ये आपके फसलों के पत्तों पे honeydew छोड़ देता है। इससे क्या होता है कि जितने भी अन्य रसचूसक कीट है उनको एक प्रकार से आमंत्रण मिलता है कि आओ भाई, इनके फसलों में छप्पन प्रकार के भोग लगे हैं, और जितने प्रकार के रसचूसक कीट आपके फसलों में आएगी उतने प्रकार से आपको नुकसान भी देगी और उतने ही प्रकार से फंगस और वायरस भी आपके फसलों में फैलाएगा। तो इतनी सारी नुकसान आपके फसलों को होता है सिर्फ इस whitefly के वजह से। और ये इतने तेज़ी से अपना पॉपुलेशन बढ़ाती है कि आपको सोचने का मौका भी नहीं मिलेगा और ये एक पौधे से आपके पूरे प्लॉट में फैल जाएगा। इसीलिए मैंने बोला कि देश के बड़े-बड़े किसान इससे हैरान परेशान हैं, लेकिन आपको हैरान परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं जो आपको बताऊंगा उसके बाद आप whitefly से चुटकी में निपट लोगे। इसीलिए वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। किसान भाइयों, whitefly का अटैक होने के बाद फसलों में ऐसा क्या करें कि हमें whitefly से तुरंत छुटकारा मिल जाए, उससे पहले जान लेते हैं कि ऐसा हम क्या कर सकते हैं कि हमारे फसलों में कभी भी whitefly का अटैक ही ना हो। तो इसके लिए आपको फसलों में whitefly का अटैक होने से पहले ही नीम ऑयल का प्रयोग करना होगा। और ये नीम ऑयल 10,000 से 15,000 ppm वाला होना चाहिए। मार्केट में 1500 ppm से भी अवेलेबल है, लेकिन आपको 10 से 15,000 ppm वाला ही नीम ऑयल लेना है। इससे ज़्यादा भी हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि ये एक ऑर्गेनिक कीटनाशक है। और इसका डोज आपको 2 ml प्रति लीटर पानी के हिसाब से रखना है। मतलब अगर आपकी पानी की टंकी 15 लीटर की है तो आपको 30 ml नीम ऑयल 10,000 ppm से 15,000 ppm वाला मिला के स्प्रे करना है। और इसका स्प्रे आपको अपने फसलों में 15 से 20 दिन बाद बाद करते रहना होगा। अगर ऐसा आप करते हैं तो आपके फसलों में कभी भी whitefly का अटैक नहीं होगा।
और ये नीम ऑयल सिर्फ whitefly से ही नहीं बल्कि बहुत सारे खतरनाक कीटों से भी आपके फसलों को बचा के चलता है। और ये ध्यान रहे कि आपको इसका इस्तेमाल फसलों में कीटों का अटैक होने से पहले ही करना है, तब जाके आपको इसका 100% रिजल्ट देखने को मिलेगा, वरना बाद में करेंगे तो उतना ज़्यादा रिजल्ट नहीं मिलेगा जितना प्रिवेंटिव में इसका रिजल्ट आता है। और अगर आपके फसलों में whitefly का अटैक हो चुका है तो आपको जो करना होगा उससे पहले आपको कहना चाहूँगा कि अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली बेल की घंटी भी दबा ले, ताकि ऐसे ही खेती से जुड़ी वीडियोज़ आपको मिलती रहे। किसान भाइयों, यूँ तो बहुत सारे कीटनाशक दवाई है जो whitefly को कंट्रोल करने के लिए जाना जाता है, लेकिन पिछले कुछ सालों से किसान भाइयों को इन दवाइयों से 100% रिजल्ट नहीं मिल रहा है। इसीलिए आज मैं आपको चार ऐसे कीटनाशक के बारे में बताऊंगा जिसको अगर आप मेरे बताए गए तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो आपको 100% रिजल्ट मिलेगा और whitefly चुटकी में साफ़ होगा। और आखिरी में जो कीटनाशक आपको बताऊंगा वो कीटनाशक तो आपके लिए रामबाण साबित होगा। इस लिस्ट के पहले नंबर पे जो कीटनाशक है वो है यूपीएल का उलाला। इसका जो टेक्निकल है वो है फ्लूनिकामाइड 50% डब्ल्यू जी और ये सिस्टमिक incecticide है। इसमें ट्रांसलेमिनर एक्शन भी पाया जाता है। ट्रांसलेमिनर एक्शन होने के कारण ये जितने भी पत्ते के नीचे छुपे हुए कीट होते हैं, रसचूसक कीट, उनको आसानी से मार सकता है। और इसका जो डोज आपको लेना है किसान, ये आपको एक ग्राम प्रति ढाई लीटर पानी के हिसाब से लेना है। मतलब एकड़ में सत्तर से अस्सी ग्राम 200 लीटर पानी में घोल के अच्छे से स्प्रे करना है अपने फसलों में। और इसके साथ इस दवाई को और ज़्यादा कारगर करने के लिए आप दस हज़ार से पंद्रह हज़ार पी पी एम वाला नीम ऑयल एक एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से मिला के इन दोनों का कॉम्बिनेशन करके अगर स्प्रे करेंगे तो बहुत ज़्यादा कारगर होगा आपके लिए। और इस लिस्ट के दूसरे नंबर पे जो कीटनाशक है वो भी है यूपीएल का ही, इसका नाम है लेंसर गोल्ड। इसमें आपको दो टेक्निकल देखने को मिलेगा, पहला है एसेफेट पचास परसेंट और दूसरा इमिडाक्लोप्रिड एक दशमलव आठ परसेंट। ये contact action plus systemic action दोनों एक्शन में काम करता है। और इसकी जो परफेक्ट डोज है वो है दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से, मतलब पंद्रह लीटर की पानी के टंकी में आपको ये तीस ग्राम लेना है। और इसको ज़्यादा कारगर करने के लिए अगेन आप इसमें एक एम एल प्रति लीटर के हिसाब से नीम ऑयल मिला सकते हैं दस से पंद्रह हज़ार पी पी एम वाला। तो इन दोनों का भी कॉम्बिनेशन होता है, इन दोनों का भी कॉम्बिनेशन करके आप स्प्रे करें, इससे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। अब इस लिस्ट के तीसरे नंबर पे जो कीटनाशक है वो है बायर का कॉन्फिडोर सुपर और इसमें जो टेक्निकल आता है वो है इमिडाक्लोप्रिड तीस दशमलव पाँच परसेंट एस सी फॉर्म में। और इसकी जो परफेक्ट डोज है वो है पाँच एम एल पंद्रह लीटर पानी में, मतलब पंद्रह लीटर की जो टंकी आती है पानी का, जो स्प्रे करने की टंकी होती है, उसमें आपको सिर्फ पाँच एम एल ही लेनी है और पानी पंद्रह लीटर लेनी है। अब आखिरी कीटनाशक जो आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है, इसके बारे में कहने से पहले कहना चाहूँगा कि अभी जितने भी कीटनाशक के बारे में आपको बताया हूँ, ये सारे कीटनाशक whitefly के साथ साथ सभी प्रकार के रसचूसक कीटों को मार सकता है, जैसे एफिड्स, थ्रिप्स या माइट्स वगैरह। अब आखिर में जो सबसे खतरनाक कीटनाशक है ये है धानुका कंपनी का डिसाइड incecticide. अगर आपको डिसाइड incecticide की पूरी जानकारी लेनी है तो आप यहाँ क्लिक करें और आपको पूरी जानकारी मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।